Welcome back to my video. तो गाइस आज है मेरे पास लैपटॉप HP का 15S du3xxx। इसमें हमें मिलता है intel core i5 का 11 जनरेशन और Nvidia का ग्राफिक कार्ड, जो काफ़ी ग्राफिक कार्ड को कंपटीशन देता है लैपटॉप के, वो है NVIDIA MX350, जो बहुत ही अच्छा ग्राफिक कार्ड है। राइजन के वेगा 8 ग्राफिक्स, वेगा 11 ग्राफिक्स को टक्कर देता है। एंड इधर हमें मिलता है मैट फिनिश का लुक और ब्लैक मैट फिनिश का इसका डिज़ाइन है। और ये बहुत ही काफ़ी अच्छे फीचर्स है इसमें। इसमें आपको बहुत सिंपल सा लुक, बहुत ही सेंसिटिव सा टच पैड मिलता है। और ये हमारा एच डी वेब कैम जो बहुत ही अच्छा है, 0.9 एम पी का, आपको कम लग रहा होगा पर काफ़ी है लैपटॉप वगैरह के लिए। तो गाइस यहाँ पर हमें एक कीबोर्ड मिलता है अच्छी क्वालिटी का, मैट फिनिश के लुक के साथ आता है। और ये है हम इसका पावर बटन और ये है इसका फैन स्पेस। एंड इसमें बहुत ही अच्छी क्वालिटी के स्पीकर्स हैं, बहुत ही लाउड जाते हैं। एंड इसमें हमें बिल्कुल से दो यहाँ पर लेफ्ट माउस बटन और राइट माउस बटन मिलता है। इसमें हमें मिलती है विंडोज़ 10 होम 32 बिट, जो कि काफ़ी सफिशिएंट है एक लैपटॉप के लिए। और हमें इसमें मिलती है वन टी बी की एच डी डी, पर इसमें एक दिक्कत की बात है कि इसमें S D D, S D D नहीं है, जिससे बहुत स्लो चलता है लैपटॉप। पर इसमें हमें एक स्लॉट दिया हुआ है जिसमें हम लोग एस एस डी बाद में लगवा सकते हैं बाहर से। एंड इसकी जो मैट फिनिश का लुक है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखता है। और आप जानते ही होंगे कि एचपी के लैपटॉप कितने अच्छे होते हैं। और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये बहुत ही चीप प्राइस में अवेलेबल है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल आई थ्री के लैपटॉप वगैरह फोर्टी एट फिफ्टी थाउजेंड के आ रहे हैं, ये हमें सिक्सटी थाउजेंड के इसकी एम आर पी मिलती है। एंड डिस्काउंट वगैरह के बाद हमें फिफ्टी फाइव तक का मिल जाता है। और इसमें हमें, इसके साथ हमें मिलता है सिक्सटी फाइव वॉट का चार्जर, जो बहुत ही अच्छा है। सिक्सटी फाइव वॉट बहुत होता है। तो अब गाइस बात करते हैं इसकी बैटरी की, तो ये आराम से तीन चार घंटा चल जाता है। मोस्टली लैपटॉप इतने घंटे ही चलते हैं। अभी इसकी चार्जिंग हो रखी है 83%, जो धीरे धीरे में कम होती रह जाएगी एंड तीन चार घंटे में और ये बंद हो जाएगा। तो आपको जब भी आप लॉन्ग आवर्स के लिए काम कर रहे हो तो एक आपको चार्जर से कनेक्ट करना ही पड़ेगा। तो गाइस यहाँ पर हमें मिलता है दो यूएसबी पोर्ट, एक मेरे माउस के साथ लगा हुआ है, वायरलेस जेब्रोनिक्स का माउस है। और यहाँ पर मिलता है हमें H D M I port, type C port और दो लाइट, वो बताता है का ऑन है कि ऑफ। एंड ये हमारा है जैक, वो भी ईयरफोन्स को कनेक्ट करने के लिए। तो ये लैपटॉप बहुत ही स्मूथ चलता है, आपके काफ़ी काम कर सकता है। जैसे आपको कोई भी आपको कॉलेज के लिए चाहिए हो, कॉलेज के लिए परफेक्ट लैपटॉप है। आपको बेसिक एडिटिंग के लिए चाहिए होगा, वीडियो एडिटिंग करते हो आप, गेम्स खेलते हो, तो ये उसके लिए बहुत ही अच्छा लैपटॉप है। इसमें आपका कैमरा वैमरा, ऑनलाइन क्लासेस, कुछ भी स्ट्रीमिंग, यूट्यूबर आप जो भी हो वो सब आराम से कर सकते हो। बस इसमें आपको एस एस डी की ज़रूरत पड़ेगी, जिसकी वजह से ये लैपटॉप बहुत स्लो हो जाता है। आपको एस एस डी।
बहुत है एस एस डी मस्ट है भाई, आपको एस एस डी लेना ही लेना है। एंड यहाँ पर बहुत ही सुंदर मैट फिनिश तो भाई इतना सुंदर लगता है ये मैट फिनिश और एच पी भाई एच पी के लैपटॉप बहुत अच्छे होते हैं। इसका एक बार फ़ैन ख़राब हो गया था तो तुरंत एक साल की वारंटी है तो इन लोगों ने फ़ैन भी तुरंत ठीक करने आए थे दो दिन बाद, और फ्री में हमें फ़ैन भी ठीक कर क्यों मिल गया। एंड हमें एट जी बी की रैम मिलती है डी डी आर फोर जो कि बहुत अच्छी बात है। आठ G B RAM it is a sufficient RAM और इस, और क्या चाहिए भाई आपको इतने से रेट में? आजकल के I three के लैपटॉप सिर्फ़ I three होता है, उसमें फोर्टी एट फिफ्टी थाउज़ेंड के आ रहे हैं। भाई ये कोई मजाक चल रहा है। और i5 वो भी इलेवन जनरेशन वो भी एम एक्स थ्री फिफ्टी के साथ आपको फिफ्टी फाइव थाउज़ेंड का मिल रहा है। और क्या चाहिए भाई? तो I hope कि आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। तो अगर आपको कोई भी डाउट हो मुझे कमेंट करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ठोको भाई।